दोस्तों, jio financial service की बात करें तो कल कंपनी अपना क्वार्टर वन का रिजल्ट डिक्लेयर करने जा रही है। उसके पहले बहुत बड़ी गुड न्यूज निकल के आ रही है। अब jio financial service black rock के साथ मिलकर एक नई कंपनी की गठन की तैयारी कर रही है, जो आने वाले समय में जो नए स्टार्टअप्स है, जो कंपनियां, जो प्राइवेट प्लेयर है, उनको लोन बांटने की तैयारी कर रहे हैं। बिल्कुल नए सेगमेंट में एंट्री की तैयारी है। यानी एक के बाद एक जियो फाइनेंशियल में जो फैसले हो रहे हैं वो बहुत दमदार है, जो इशारा करे कि आने वाले समय जियो फाइनेंशियल बाजार में नंबर वन खिलाड़ी बन सकता है। ऐसे में इस गिरावट का फ़ायदा उठा के हमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। तो मार्केट एक्सपर्ट क्या कह रहे हैं उसको समझने की कोशिश करेंगे। अलग अलग ब्रोकरेज फर्म की क्या राय निकल के आ रही है इस समय। स्टॉक काफ़ी दबाव में पिछले कई समय से नीचे है, क्या करना चाहिए। लेकिन फ्रेंड्स, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से ज़रूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले jio financial service के कारोबार की बात कर ले तो देख सकते हो कि स्टॉक की शुरुआत तो सुबह पॉजिटिव हुई 334 पर, क्लोजिंग कल 333 के आसपास थी। इंट्राडे में 335 का हाई भी बन गया। तो बाजार ने साथ दिया होता तो तेज़ी बन जाती, लेकिन देख सकते हो कि सुबह शुरुआत 250 पॉइंट की तेज़ी के साथ हुई और क्लोजिंग 500 की गिरावट। तो इसी का नतीजा है कि ये स्टॉक भी नीचे आ गया। तो 328 का इसने इंट्राडे का लो बनाया और अंत में क्लोजिंग 329 के आसपास रही, जहाँ पे 1.24% की गिरावट थी। ये गिरावट सिर्फ जियो फाइनेंशियल में थी, ओवरऑल सभी मिड कैप स्मॉल कैप में ज़बरदस्त गिरावट हुई है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि फिलहाल स्टॉक एक सीमित दायरे में ही ट्रेड कर रहा है, लेकिन काफ़ी समय के बाद स्टॉक 340 के नीचे आया। अब आप देख सकते हो कि स्टॉक इस महीने की शुरुआत में लगभग 345 के आसपास ट्रेड कर रहा था, लेकिन आप देख सकते हो कि 7 अक्टूबर को एक बार ये 336 तक चला गया था, गिरावट काफ़ी बड़ी हुई थी। उसके बाद इसने फिर बाउंस बैक दिया। 8 अक्टूबर को इसका 334 का लो था। उसके बाद स्टॉक ने फिर एक बार अच्छी तेज़ी बताई और स्टॉक फाइनली 343 तक चला गया, 342 तक चला गया। इसका मतलब ये है कि फिर से 340 को पार किया। पर पिछले एक ट्रेडिंग सेशन, दो ट्रेडिंग सेशन स्टॉक फिर 340 के नीचे आए। तो बाजार की गिरावट की वजह से स्टॉक नीचे, लेकिन एक तरह से 340 का एक मजबूत सपोर्ट है और इसको लगातार उस सपोर्ट पे आ जाता है स्टॉक। अब जो बड़ी गुड न्यूज निकल के आ रही है, दुनिया की सबसे बड़ी asset manager company BlackRock और मुकेश अंबानी की जियो फाइनेंशियल सर्विस एक नई डील की तैयारी कर रहे हैं। दोनों फर्म प्राइवेट क्रेडिट वेंचर्स स्थापित करने की योजना बना रहे हैं। तो ये जो नया वेंचर्स बनाने की तैयारी चल रही है, इसका उद्देश्य है डायरेक्ट लेंडिंग के बढ़ते अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाना। ब्लूमबर्ग की एक रिपोर्ट के मुताबिक जो खबर निकल के आ रही है कि नए वेंचर्स में दोनों कंपनियों की 50-50% की हिस्सेदारी होगी। इससे पहले भी हमने देखा कि लगातार जितने ही नई कंपनियों का गठन हो रहा है उसमें 50% की हिस्सेदारी हो रही है, 50% ब्लैक रॉक और 50% जियो फाइनेंशियल की हिस्सेदारी। ये कंपनी बड़ी कंपनियों से लेकर स्टार्टअप तक सबको लोन प्रोवाइड करेगी। अगर ये डील फाइनल होती है तो दोनों कंपनियों के बीच ये तीसरा वेंचर्स होगा।
बता दें कि दोनों कंपनियाँ एसेट मैनेजमेंट और स्टॉक ब्रोकिंग में ऑलरेडी हाथ मिला चुकी है और ये बिजनेस के लिए भी अब देखें तो तैयारी हो चुकी है। कुछ जो रेगुलेटरी अभी जो मंजूरी मिलनी है वो मिलने की तैयारी है, जल्दी सारे बिजनेस एक एक करके शुरू हो जाएंगे। हालांकि डील को लेकर फिलहाल ब्लैक रॉक और जियो फाइनेंशियल की तरफ से कोई भी टिप्पणी नहीं की गई है, लेकिन जैसे कि हमने पिछले इनके देखे ट्रैक रिकॉर्ड लगातार नए बिजनेस में एंट्री कर ही रहे, तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं कि जल्दी ये भी बिजनेस शुरू कर दिया जाए। तो भारत एशिया में प्राइवेट क्रेडिट के लिए एक ब्राइट स्पॉट रहा है। अपोलो ग्लोबल मैनेजमेंट और Cerberus capital management, LP and Värde partner जैसी ग्लोबल कंपनियां लोकल कंपनियों की बढ़ती फंडिंग जरूरतों को पूरा करने के लिए कारोबार को आगे बढ़ा रही है। और ईवाई की एक रिपोर्ट के अनुसार 2024 की पहली छमाही में दक्षिण एशियाई देश में प्राइवेट क्रेडिट इन्वेस्टमेंट में रिकॉर्ड 6 अरब डॉलर तक पहुंच गया है। तो ये बहुत अच्छी गुड न्यूज़ है और देख सकते हो अगर ऐसा होता है तो ये एक गेम चेंजर साबित होगा ये फैसला। कुल मिला के कंपनी बिजनेस को बढ़ाने के लिए हर नए तरीके अपना रही है। अब कल हमारे सामने क्वार्टर टू का रिजल्ट भी आने वाला है, रिजल्ट बेहतर रहने की पूरी उम्मीद है। तो रिजल्ट के बाद अगर आप देखें तो यहाँ पे इन्वेस्टर के साथ में और सबके साथ में एक बोर्ड मीटिंग होगी, ये साढ़े सात बजे होगी अठारह अक्टूबर 2024 को, यानी कल ही ये साढ़े सात बजे आपको बोर्ड मीटिंग होगी जिसमें रिजल्ट को लेकर सारी संभावनाओं को यहाँ पे डिस्कस किया जाएगा। अगर यहाँ पे आप भी इस रिजल्ट को देखना चाहते हैं, अगर आप शेयर होल्डर हैं तो यहाँ पे इसकी जानकारी दी गई है, आप स्टेप बाय स्टेप उसको फॉलो करके आप लाइव उस रिजल्ट को देख सकते हैं, उसकी सारी जानकारी ले सकते हैं। तो यहाँ पे देख लो कि जियो फाइनेंशियल सर्विस को लेकर वेल्थ मिल सिक्योरिटीज़ की तरफ से क्रांति बैठनी का कहना है कि जियो फाइनेंशियल सर्विस का जो स्टॉक है इस समय थोड़ा सा सुर्खियों में, तो इसके पीछे वजह कि जो इनका म्यूचुअल फंड का बिजनेस कंपनी शुरू करने जा रही है, इसकी परमिशन मिल चुकी है। इसके अलावा कंपनी का क्वार्टर टू का रिजल्ट भी आने वाला है कल। तो ऐसे में जो इन्वेस्टर जिन्होंने स्टॉक को होल्ड किया हुआ है वो आगे भी होल्ड करके रखे, इसको लॉन्ग टर्म का नजरिया लेके निवेश में बने रहे, आने वाले समय एक बेहतर रिटर्न की उम्मीद यहाँ पे दिखाई दे रही है। जियो फाइनेंशियल एक स्ट्रॉन्ग ब्रांड है और लगातार देखें कि जिस फैसले लिए जा रहे हैं वो बहुत ही शानदार है। तो आने वाले समय में जो सारे रेगुलेटरी परमिशन मिलने के बाद बिजनेस तेज़ी से बढ़ेंगे तो इसकी शेयर की प्राइस भी बढ़ेगी। तो होल्ड करने की सलाह दी है क्रांति बैठनी ने। अब यहाँ पे देख सकते हो कि आनंद राठी की तरफ से जिगर एस पटेल का कहना है कि इस समय जो स्टॉक के लिए जो सपोर्ट अगर आप देखें तो 325 से 320 के सपोर्ट जोन है और इसके जो रजिस्टेंस है वो 350 का है। इस सपोर्ट लेवल के ऊपर जब तक ट्रेड कराए ऊपर जाने की संभावना है, इससे नीचे गया तो सिग्नल गिरावट के दिखाई दे सकते हैं। तो 350 को क्रॉस करने पे 365 का एक शॉर्ट टर्म टारगेट देखने को मिल सकता है। और जो ट्रेडिंग रेंज बताइए 320 से 365 की ट्रेडिंग रेंज रह सकती है शॉर्ट टर्म के लिए। दूसरी तरफ अगर आप देखें तो एंजल वन की तरफ से अगर आप देखें तो ओसो कृष्णन का कहना है कि इस समय स्टॉक 325 320 की रेंज में है, जो थोड़ा सा यहाँ पे चिंताजनक है क्योंकि यहाँ से और गिरावट की संभावना भी दिख सकती है। स्टॉक को एक मजबूत जो सपोर्ट अगर आप देखें तो यहाँ पे दिखाई तो दे रहा है, लेकिन स्टॉक जब तक 345 350 के ऊपर नहीं जाएगा तब तक तेज़ी की संभावना नहीं है। एक बार 350 को क्रॉस करेगा तो बड़ी तेज़ी बन सकती है।
दूसरी तरफ देखें तो स्टॉक बॉक्स की तरफ से खुशहाल गांधी का भी कहना है कि इस समय स्टॉक में नई पोजीशन नहीं बनाई नहीं चाहिए, बल्कि एक बार स्टॉक को थोड़ा सा आगे जाने दें, एक बार 360 को क्रॉस कर लेता तो फिर नई तेज़ी की संभावना बनेगी, तब खरीदारी के बारे में सोचा जा सकता है। तो सभी ब्रोकरेज हाउस का लबो लबाब एक ही कहना है कि इस समय स्टॉक दबाव में है, एक बार तेजी की तरफ वातावरण बना तो फिर स्टॉक तेजी से आगे बढ़ेगा और फिर उसमें आप खरीदारी कर सकते हैं। कम से कम 360 370 के ऊपर जाने के बाद एक शानदार तेजी की संभावना बन सकती है। अब हमारे सामने कल रिजल्ट भी आने वाला, रिजल्ट की क्या संभावना रह सकती है। तो यहाँ पे अगर हम पिछले रिजल्टों की बात करें, अगर सबसे पहले रिवेन्यू की बात करें, मार्च 2023 में कंपनी का रिवेन्यू मात्र 45 करोड़ के आसपास था, लेकिन मार्च 2024 में 1855 करोड़ का ज़बरदस्त कंपनी का रिवेन्यू रहा। खर्च की बात करें तो मार्च 2023 में माइनस फाइव करोड़ के आसपास था, क्योंकि उस समय कंपनी का कोई कारोबार शुरू नहीं हुआ था, लेकिन मार्च 2024 में 296 करोड़ का खर्च हुआ कंपनी का। ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखें तो मार्च 2023 में मात्र 46 करोड़ के आसपास था, जो मार्च 2024 में बढ़ के 1558 करोड़ तक पहुंच गया। ऑपरेटिंग मार्जिन की बात करें तो 11% के आसपास था मार्च 2023 में, जो मार्च 2024 में बढ़ के 84% तक पहुंच गया। अदर इनकम 3 करोड़ के आसपास थी मार्च 2023 में और 24 में 1 करोड़ के आसपास थी। अब यहाँ पे नेट प्रॉफिट की बात करें तो 31 करोड़ का नेट प्रॉफिट था मार्च 2023 में, जो मार्च 2024 में बढ़ के 1605 करोड़ तक पहुंच गया। तो अभी फिलहाल आप देख सकते हो कि रिजल्ट कल होगा हमारे सामने, रिजल्ट बेहतर रहने की उम्मीद है। उतना शानदार तो नहीं होगा क्योंकि अभी सारे बिजनेस शुरू नहीं हुए, लेकिन पिछली बार के मुकाबले बेहतर रहने की उम्मीद है और फिर एक संभावना पॉजिटिव बन सकती है। ये स्टॉक ऐसा है जिसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड किया जा सकता है, आने वाले इसमें ये बेहतर रिटर्न दे सकता है। लेकिन फ्रेंड्स, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइस से एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.